दोस्तों अगर आप घर के लिए या फिर ओफिस के लिए प्रोजेक्टर करीदें के लिए सोच रहे हैं तो आज के वीडियोगा काफी महत्पून होने बाला क्यों कि आज मैं आपको बताने माला हूँ पांच बेस्ट प्रोजेक्टर के बारे में, जो कि आप घर के लिए या फिर ओफिस के लिए आप खरीज सकते हैं, साथ ही मैं आपको ये भी बताऊँगा कि प्रोजेक्टर करीदते वक्त किन सब बातों का ध्यानमें रखना चाहिए तो अगर आपको इस सबसाले जीज़ों के बारे में जाना है तो बिना स्किप के वीडियो का अख्री तक बने लेगा तो चले शुरुआत करते हैं नमस्का दोस्तों में नामें अमन जैस्वाल और आप देखे रहें आपका चैनल है टेक्ट ट्रिफोर भी सेवें तो शुवात करने से पहले आप से गुज़ारी से अगर आप हमारे चैनल में नहीं आए तो नीचे देगा सब्सक्राइब बटर दोस्तों पहले क्लिक कर सब्सक्राइब करो और ना बूले तक कि हर दिनम टेक्नों जूड़ी वीडियो लेकर आते रहते हैं उसकी नोडिफिके यह तो आपको खरी सकते हैं और जूटने में अगर जाएग लेकर आप उसको घर के लिए आप यूज्ट कर से तो घर के लिए लेकिन घर के लिए से या फे जो है अगर आपको कोई ऐसा एजुकेशन पॉपर्स अगर यूज करना है तो उसके लिए दोस्तों आपको तीन अजार से लेकर जो है साड़े तीन अजार देकर लिमेंस होना जरूरी है तो यह चीज आपको ध्यान रखना है दोस्तों यह था पहले नमबर पर दू भी वीडियो प्ले करने वाले है उसे माली जागर और आपके जो प्रोजेक्टर दोस्तों प्रोड़ेशन वाला नहीं है तो शायद आपको जो है उसमें देखने में प्रॉब्लम हो सकता है और इस कारण साथ दोस्तों सजेस्ट यह किया जाएगा कि पहले आप डिसाइड क और आपको फिस्तों सब्स्तों से उपर होना चाहिए तो वह अच्छा रहा है जाएगा ताकि पिक्ट्र गॉलेटि आपको अच्छी देख्षी में में और पिक्टर में तो यह तीसरी चीज आपको यह बात अरमें में रखना है स्क्रीन और चौतर नम्मकार नमें रखना दूस्तर पोट की कितने सारा वस्कार और ऑप आनाओ Dimay 25 से चीज Σीस पर्णिय को च्ट मेरेखनी है और आफ़ी द्यान लेक्ता boss's चीज इन आफको मध्याद्पूर की कौन से टेख्णलोजी पर पहला के देख्णा bena कि आपको एपने है कि आपको एलिए लुटी फ्रीस एक प्रोजेक्टर को मिलेंगा तो नहीं मिले प्रोजेक्टर को थोड़े वाले जितने प्रोजेक्टर है वो थोड़े से लाइट वेट होते हैं लेकिन दोस्तों आपको पिक्चर कॉलिटी अगर आपको बेस्ट चाहिए तो LCD या फिर LED वाले आपके लिए बेस्ट होगा तो दोस्तों यह थी कुछ जानकरी प्रोजेक्टर को लेके दोस्तों आप जा को स्पेसिफिकेशन जान लेते हैं पहला इसका ब्राइटनेश जानेंगे ब्राइटनेश वोस्तों इसमें 6000 आपको मिल जाता है जिसमें आपको काफी अच्छा आपको पिक्चर क्वालिटी आपको देखने को मिल जाएगा और इसकी जहां तक है कि स्क्रीन साइज के बारे तो इसका पोर्ट जो है दोस्तों इसमें SDMI, VGA, USB, Audio Port सारी चीज़े मुझे इसमें मिल जाता है साथ ही जहां तक कि इसकी मैं टेक्नलोजी के बात करो तो दोस्तों ये जो है एक तरीके का जो है LED जो है प्रोजेक्टर है इसमें आपको पिक्चर क्वालिटी आपको अच्छ दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ ये पांचों का मैंने डिस्क्रिशन लिंक दे दिया तो अगर आपको कोई खरीदना है तो आप जो है ऑनलाइन के Amazon के तुरू जाके आप चेक कर सकते हैं तो दोस्तों ये था पहले नंबर का प्रोजेक्टर एवरी कॉम एक्स लाइ जान लेते हैं दूसरे नंबर के प्रोजेक्टर के बारे में जिसका नाम है EGAT K9 और इसकी चली कुछ जान लेते हैं're द invas~! दोस्तों पहला जो हम इसके brightness के बारे में जा रहेंगे इसका brightness जो तो वो है 3000 lumens है और 3000 lumens होने के कालन जो है मैं इसको office के purpose से और साथ ही education के purpose से use कर सकता हूँ और इसके लावा दोस्तों इसके resolution के बारे में जानते हैं तो इसका resolution दोस्तों वो 720 pixel का है और जो आप 720 pixel के सोने के साथ-साथ आप इसको 1080 pixel में भी आप use कर सकते हैं हाला कि जो है दोस्तों ये 720p को ही support करता है लेकिन आप इसमें 1080p का भी कोई आपका वीडियो है तो उसको भी जो है आप इसमें play कर पाएंगे वो भी आपको support करेगा साथ ही जहां तक है कि इसकी में screen size के बारे बात कर दो तो इसका screen size 180 inch का है तो बड़ी असानी से आप जो है इसको teaching के purpose से या फिर ऑफिशल को ये प्रजेक्टर आपको presentation करना है उसके पंपस से आप इस projector को काफी असानी से और आप यूसके लाबाव इसके port के बारे बात करें दोस्तों इसमें sdmi port sd card का प्रोड़ प्रोर्ट तीया हुआ है साथ ही दोस्तों इसमें आपको usd port पी आपको और जो डिस्प्लेइं क्लारेटी आपको मिल जाएगी तो यह से प्रोजर प्रोजेक्टे across खास मिल जाते हैं आपको देख़नेगे ञते हैंहिएया है तो यह था दोस्तो दूसे प्रोजेक्ट से बारे बारे आ जान लेते हैं वह है विसटेक DR भी Steps इसकी चली स्पेसिफिकेशन जान लेते हैं तो इसका काफी अलग आपको देखने को मिलेगा बाकी जितने प्रोजेक्टर से बाकी दो जो मैंने प्रोजेक्टर बता है क्योंकि यह जो है Android SD प्रोजेक्टर है जिसमें आपको 720 पिक्सल का रेजोलीशन मिल जाता है साथ ही इसम है जो स्क्रीन साइज है वह आपको 210 इंच का है वह काफी अच्छा काफी बड़ा इसमें डिस्पले आपको देखने को मिल जाता है और जहांते कि इसके मैं ब्राइटनेस के बारे बात करूं तो इसका ब्राइटनेस दोस्तों वह है 3300 लुमेंस का जो ब्राइटनेस आपको को देखने को मिल जाता है बिजिटाइग भी इसक्से चली प्राइस के बात करते हैं तो यह प्रोजेक्टर करते हैं तो यह प्रोजेक्टर आपको जो 13990 रुपर एक प्राइटनेस ब्राइटनेस इसका कितना इस तो तो तीन अजार तीन सो का ब्राइटनेस है रेजुलिशन दोस्तों यह और के प्रोजेक्टर है तो आपको कोई भी एगर विडियो अगर आपको प्रोजेक्ट करना है तो आपके लिए यह अच्छा हो सकता है साथ ही स्क्रीन साइज जो है दोस्तों इसमें मुझे हंडेट इं है यह जानता करने बारे बात करें आपको दो USB पोर्ट मिल जाता है साथ ही इसमें दो प्राइस में आपको यह देखने को मिल जाता है साथ ही दोस्तों जहां तक इसके में रिजुलिशन बात करें वन जिरो पिक्सल का जो है आपको जाता है और इसकी स्क्रीन साइज तो वह काफी बड़ा स्क्रीन साइज इसमें आपको देखने को मिल जाएगा और जहां तक कि तो दोस्तों यह है इसके बारे में और जहां तक कि मैं इसके में बात करें तो आपको यह आपको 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 देखने को मिल जाएगा जहां तक कि वेंट को कमपनी इस प्रोजेक्टर का प्राइस करें बात करें तो आपको यह 12,990 रुपे प्राइस पर आपको यह आमजान में देखने को मिल जागा दोस्तों यह प्रोजेक्टर मैंने बता है इसमें से एक बेस्ट प्रोजेक्टर जो मुझे पसंद है वह मैं काफी सारे अच्छे इसमें स्प्रोजेक्टर में चाहिए तो दोस्तों यह था विजिट एक कंपनी का प्रोजेक्टर जो मुझे पसंद है आपको कौन सा पसंद है आप नीचे कमेंट बॉक्स जाके जरूर बताएगा और इसके लावा भी दोस्तों आपको और बे अगर आपको अगले वीडियो में आज के वीडियो देखने के लिए धन्यवाद